Hello everyone, welcome again to Kartisha Kitchen. So friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, काफ़ी सारी मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी और काफ़ी सारे जो मेरे दोस्त हैं उन्होंने मुझसे पूछा था भी कि आप अपने घर को कैसे clean और हाइजीन बना के रखते हैं। सो फ्रेंड्स, इसके पीछे एक सीक्रेट है, but there is no secret. बस दोस्तों, कुछ ऐसे छोटे छोटे हैबिट है और कुछ ऐसे छोटे छोटे रूटीन है जिनको मैं फॉलो करती हूँ और जिनकी वजह से मैं अपने घर को clean और हाइजीन बना के रखती हूँ। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ अपनी कुछ हैबिट्स और रूटीन शेयर करने जा रही हूँ जिसकी वजह से मैं अपने घर को clean और हाइजीन बना के रख पाती हूँ। तो चलिए फिर दोस्तों, बिना किसी देरी के आज के इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं आज की cleaning tips and tricks.
So friends, यहाँ पे जो मेरी पहली यूज़फुल टिप होने वाली है वो है इन स्पेक्स को लेकर। अक्सर क्या होता है कि काफ़ी सारे जो लोग हैं जिनकी आई साइट वीक होती है वो इन स्पेक्स का यूज़ करते हैं, लेकिन उनकी एक हैबिट होती है काफ़ी सारे लोगों की कि उनके हाथ में अगर दुपट्टा आ जाए या सूट का कपड़ा आ जाए वो उसी से अपने स्पेक्स को साफ़ करने लगते हैं, जो कि बहुत ही गलत है। इससे आपके चश्मे में स्क्रैचेस आ सकते हैं। तो आपको यहाँ पे एक बहुत ही बढ़िया तरीका बता रही हूँ जिससे आपको बाहर से कोई भी स्पेक्स क्लीनर लाने की ज़रूरत नहीं है। आपने थोड़ा सा यहाँ पे कोकोनट ऑयल या आंवले का तेल का भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल ज़रा सा आपने एक ड्रॉप डालनी है और इससे आपने अपने चश्मे को साफ़ कर लेना है एक क्लीन कॉटन की मदद से। इसके बाद आपने स्पेक्स बॉक्स में जो कपड़ा आता है उससे अपने चश्मे को आपने clean कर लेना है और आप देखेंगे कि जो भी आपके चश्मे में गंदगी थी, डर्ट थी, धूल थी, वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। हाँ, स्क्रैचेस अगर आपके स्पेक्स में हैं तो वो तो बिल्कुल clean नहीं होंगे, लेकिन आपका जो जितनी भी डर्ट रहेगी, धूल मिट्टी, वो आपके चश्मे से बिल्कुल clean हो जाएगी। और इसके बाद आपने स्पेक्स बॉक्स में इस तरीके से अपने चश्मे को रख देना है। सो फ्रेंड्स, अगर आप इस हैबिट को फॉलो करते हैं तो इससे आपके स्पेक्स में कभी भी स्क्रैचेस नहीं आएंगे। I hope दोस्तों ये वाली जो ट्रिक है आपको अच्छी लगी होगी। तो चलिए फिर नेक्स्ट यूज़फुल टिप को भी देख लेते हैं। सो, दोस्तों, अब हमारी जो नेक्स्ट यूज़फुल टिप होने वाली है वो है हमारे मिल्टन फ्लास्क को लेकर। अक्सर क्या होता है कि ये जो छोटे मुंह वाला जो फ्लास्क होता है मिल्टन का, इसकी सफाई करनी थोड़ी सी मुश्किल होती है। तो आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बता रही हूँ जिससे अगर आपके पास इस तरीके की मिल्टन की बोतल है तो आप बहुत ही ईजिली इसको साफ़ कर पाएंगे अंदर से। तो यहाँ पे दोस्तों हमने क्या करना है, जो भी एक्सपायरी मेडिसिन का पैकेट होता है ना, तो वो हमने इसके छोटे छोटे इसके पीसेस कर लेने हैं सीजर की मदद से। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए मैंने इस पैकेट के सारे छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। तो अब हमने क्या करना है, ये जितने भी पीसेस हैं वो हमने इस बोतल के अंदर डाल देना है। और इसके बाद हम इसमें एक और चीज़ डालेंगे।
और वो है बेकिंग सोडा। एक चम्मच भर के हमने इसमें बेकिंग सोडा डाल देना है। और आप सभी को पता है कि बेकिंग सोडा कितनी अच्छी क्लीनिंग का काम करता है। और इसी के बाद अब हमने इसमें डाल देना है थोड़ा सा पानी। और थोड़ा सा पानी डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक और चीज़, और वो है थोड़ा सा विम जेल। तो विम जेल डालने के बाद अब आपने क्या करना है कि इसकी कैप लगा देनी है और इसको अच्छे से आपने शेक करना है। बहुत ही अच्छे से इसको मिला देना है। कम से कम इसको दो तीन मिनट के लिए इसी तरीके से आप हिलाएंगे तो ये अंदर से बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएगी, क्योंकि हमने इसमें विम जेल डाला है, बेकिंग सोडा और जो दवाई के रैपर होते हैं उसके पीसेस हमने डाले हैं, तो ये अंदर से बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगी। सो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको वॉश कर लिया है और इसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ ये अंदर से बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लीन हो चुकी है। अब इसमें कोई भी स्मेल भी नहीं है, स्मेल फ्री हो चुकी है ये। सो फ्रेंड्स, अगर आप इस हैबिट को भी फॉलो करते हैं तो आपके जितने भी इस तरीके के फ्लास्क हैं वो अच्छे से क्लीन हो जाएंगे। I hope दोस्तों ये वाली टिप भी आपको अच्छी लगी होगी। सो फ्रेंड्स, अब मेरी जो नेक्स्ट टिप होने वाली है वो हमारे kitchen sink को लेकर। kitchen sink हमारे किचन में एक ऐसा एरिया है जिसका साफ़ सुथरा रहना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इसमें ना जाने हम कितने बार अपने घर के बर्तन धोते हैं, तो इसलिए इसका हाइजीन रखना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है। यदि दोस्तों हम अपने किचन एरिया और kitchen sink के आसपास के एरिया को साफ़ नहीं रखते हैं तो इससे काफ़ी सारे बैक्टीरिया पनप सकते हैं जो कि हमारे बर्तनों में आ सकते हैं और जिस बर्तनों में हम खाना खा के बीमार हो सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक ऐसा बेस्ट तरीका बताने जा रही हूँ जिससे आप अपने kitchen sink को बहुत ही clean, हाइजीन और बैक्टीरिया फ्री रख पाएंगे। तो इसके लिए आपको बहुत ही सिंपल सा उपाय करना है और जो भी चीज़ें हैं आपके किचन एरिया में ही मिल जाएंगी। तो इसके लिए सबसे पहले आपने दोस्तों क्या करना है कि गैस स्टोव में आपने बहुत ही अच्छे तरीके से पानी को बॉईल कर लेना है। बिल्कुल खौलता हुआ यहाँ पे हमें पानी चाहिए होगा। और जब ये पानी बॉईल हो जाएगा तो आपने इसको गैस से उतार लेना है। तो यहाँ पे देखिए पानी अच्छे से यहाँ पे बॉईल हो चुका है। तो अब हमने यहाँ पे डालना है इसमें एक चम्मच भरकर नमक। और नमक डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच इसमें हल्दी पाउडर। और दोनों चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। गर्म पानी रहने के कारण ये दोनों चीज़ें इसमें अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएंगे। और आप सभी को पता है दोस्तों कि जो नमक और हल्दी पाउडर होता है वो बैक्टीरिया और जर्म्स को मारने के लिए कितना मददगार होता है। तो चलिए फिर दोस्तों हमारा सॉल्यूशन बनके रेडी हो चुका है और इसका हम यूज़ करते हैं। तो इस सॉल्यूशन का दोस्तों आपने यूज़ करना है रात के समय, जब आप रात को सारे बर्तन धो लेंगे और किचन एरिया को बिल्कुल साफ़ कर देंगे। लास्ट में आपने इस सॉल्यूशन को धीरे धीरे अपने kitchen sink में डाल देना है, जिससे क्या होगा दोस्तों जितने भी कॉकरोच या कीड़े मकोड़े आपके किचन एरिया से निकलते हैं sink से, वो बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। अगर दोस्तों आप इस छोटी छोटी हैबिट को अपने रूटीन में शामिल करते हैं तो आपका जो किचन एरिया है बिल्कुल clean, हाइजीन और बैक्टीरिया फ्री रहेगा। सो फ्रेंड्स, ये थी कुछ ऐसी छोटी छोटी हैबिट जो मैं अपने डेली रूटीन में शामिल करती हूँ, जिससे जो मेरा घर है हमेशा clean और हाइजीन बना रहता है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने आपके साथ कुछ ही cleaning tips को शेयर किया है। बाकी के cleaning tips मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। सो I hope दोस्तों आज की जो वीडियो है आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
क्योंकि दोस्तों आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत ही मायने रखता है। तो चलिए फिर दोस्तों, अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए।